रजम शेट पूर में महाशु वरात्री के मौके पर दो मुहानी नदी तरपर सादू माहत्मा के द्वारा शाहिस दनान किया क्या आई यह शाहिस दनान पहली बार किया जा रहा है जहाराज्य के स्वास्त मंत्री बन्ना गुप्ता स्वाम उपस्तित रहें जिसका जायजा लिया हमारे सयोगी प्रभात कुमार ने स्वास्त मंत्री भब आवे जन पहली बार इस थरीके से आपके द्वार किया जा रहा ह react क्या करें कि MOR asking मेरे देंडार नहीं सभी लोगों के द्वार खिया जा रहा है और साम को अभी नौ बजे से शिवजी की पुजा है बाबा सिवजी की पुजा है जला अभी शेख होगा और साम को आरती होगी और फिर भजन संद्या भरस सर्मा जी की भजन संद्या से लोग जो है उसमें विभोर हो जाएंगे और यह ब्रा पवित्र माहौल है आज महाशिवरात्री की मैं बहुत सुपकामना देता हूं इल्कुल देखी जिस तरीके से राजी के स्वास्तमंतिरी ने कहा कि लोगों में काफी उमंग और उस्सा है इस आयोजन को लेकर यहां जिस तरीके से यह भब भी तरीके का आयोजन किया गया है कुछ सादू संद भी हम उनसे जान लेते हैं कि भाई आज 29 संदान करने पहुँचे हैं पहली बार इस तरीके से हम देख रहे हैं कि इस तरीके का आयोजन यहां नदी में हो रहा है सादू संदों का संदान हो रहा है पहली बार यह भू रहा है प्रवारम बहुत अच्छा हो रहा है हमारा हिंदू संस्कृति के आस्ता के परती बिस्वास होने के लिए जगया जा रहा है तेरे ना आर्ती करकर के पुजा करकर के तब हम लोग गंगा में परवेश किये हैं और असनान किये हैं बाबा सब के साथ प्रशासन के दौरा गोता खोर की विवस्ता की गई है कि जो भक्त यहां करने आएंगे देखिए आपको नजर दिख़ा होगा कि बेलून से बेरिकेटिंग कर देए कि उसके आगे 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 आपको नहीं जाना है कि भव्यक आयोजन, राजी के स्वासमंत्री और जो छेत्र के विधाय के उनके दवारायजित के साती साथ आम लोगों के भी इसमें बड़ी भाग्यदारी है प्यानौर के साथ पार नीजलन भारत जंशेत्पूर नीजलन भारत सच है तो दिखेगा